हमारा सिद्धांत जो है वो है डेली का हिमनद नियंत्रण सिद्धांत। हमने इससे पहले डार्विन का पढ़ा था, मुरे का पढ़ा था। अगला हमारा जो है डेली का हिमनद नियंत्रण सिद्धांत है। और इन्होंने जो ये सिद्धांत दिया था, ये दिया था 1915 में। और इनका सिद्धांत था हवाई द्वीप के निरीक्षण के आधार पर इन्होंने अपना ये सिद्धांत दिया था, ठीक है। इनका मानना था जितनी भी प्रवालों का निर्माण हुआ है वो किसके बाद हुआ है? प्रवालों का निर्माण इनका मानना था, निर्माण जितने भी धरातल पे, समुद्र तल पे प्रवाल हैं उनका निर्माण हुआ था प्लीस्टोसीन युग के बाद, ठीक है। और प्लीस्टोसीन कैसा युग है? हिमयुग। प्लीस्टोसीन को हिमयुग, जिस समय धरातल पे क्या हो गई थी, ठंड इतनी हो गई थी कि जितना भी पानी था वो किस में कन्वर्ट हो गया था, बर्फ में हो गया था। अब इस सिद्धांत को समझने के लिए एक सीधी सी बात इन्होंने कही थी। मान लीजिए ये क्या है अपना स्थल और ये आ गया हमारा सागर तल, ठीक है। इस सागर तल में के नीचे क्या है, जल भरा हुआ है। ये अब हम बात कर रहे हैं किस युग की, प्लीस्टोसीन युग की। तो ये पानी यहाँ तक था, अब क्या हो गई, धरातल पे एकदम से ठंड आ गई। ठंड आएगी तो ये पानी क्या होगा, ठंड के कारण जमेगा। जमने के कारण जो सतह यहाँ थी वो सतह कहाँ पहुँच जाएगी, यहाँ पहुँच जाएगी। इसका मतलब इतना नीचे 60 से 75 मीटर नीचे सतह, पानी यहाँ तक। अब रेफ्रिजरेटर में मैंने आपको कहा आप बर्फ जमाओगे तो पानी जो फैला हुआ था वो सिकुड़ के छोटा सा, ऐसे इसकी सतह यहाँ से कहाँ चली गई, यहाँ से यहाँ आ गई। अब ये पहले जो अभी ये सतह मैं बात कर रही हूँ बात की जो प्लीस्टोसीन युग में आई, इससे पहले यहाँ पे चबूतरे भी होंगे, चबूतरा, ज्वालामुखी शंकु भी होंगे, पठार भी होंगे, गुयाट भी होंगे, ठीक है, मग्न ढाल भी होंगे। तो ये तो अभी क्या थे, पानी के अंदर थे। जैसे ही पानी का तल नीचे हुआ तो अब ये क्या हो जाएंगे सारे, हमें कहाँ दिखाई देने लगे, स्थल के ऊपर, क्योंकि पानी तो अब नीचे आ गया, पानी की सतह आ गई यहाँ।
ठीक है, जो सतह यहाँ थी, यहाँ से वो सतह कहाँ आ गई, इस जगह पे आ गई। फर्स्ट यहाँ थी, हिमयुग में क्या हो गई, वो यहाँ आ गई। यहाँ आने से इनके ऊपर जो मूंगा विकास कर रहा था वो क्या हो गया, मर जाएगा, क्योंकि पानी ही नहीं रहा और पानी बिल्कुल नीचे और ठंड इतनी, और मूंगे के लिए क्या चाहिए, गर्मी चाहिए। तो जो ठंड का जल में जो ठंड का प्रभाव होता है ऊपरी सतह पे होता है, नीचे की सतह पे जल का तापमान सामान्य रहता है। तो अब जिनको बचना था मूंगे को, वो भाग के कहाँ जाएंगे, यहाँ नीचे आएंगे। भाई उनको जीवन चाहिए ना, इस तल के पास आएंगे और इस तल से नीचे नीचे क्या करेंगे वो विकास, इस पे भी नहीं नीचे करेंगे क्योंकि बाद में डेवलप होके वो कहाँ आएंगे, ऊपर ही तो आएंगे। तो उनको बचना है तो कहाँ जाना पड़ेगा, समुद्र में। अब ये जो चबूतरा है, ज्वालामुखी, ज्वालामुखी शंकु है, पठार है, गुयाट है, ठीक है, या चबूतरा है, मग्न ढाल है, ढाल। अब इन पे क्या होगा, बाहर की वातावरणीय प्रक्रिया काम करेंगी तो क्या होगा, अपक्षय प्लस अपरदन का काम करेगा। इनमें टूट फूट होगी तो इनका मलबा जो है वो कहाँ जाएगा, ये जो सेकंड वाली मैंने सतह बताई है ये इसी पे आके तो गिरेगा, वो मलबा धीरे धीरे कहाँ आके गिरेगा, यहीं तो आके गिरेगा। इनकी टूट फूट जो होगी तो निक्षेपण का काम कहाँ होगा। अब सागर तल पहुंच गया यहाँ, जो सागर तल पहले यहाँ था, मैं डॉट डॉट में बता रही हूँ, पहला सागर तल यहाँ था, जमाव के कारण वो कहाँ आ गया, यहाँ आ गया। अब मलबा गिर गिर के यहीं तो गिरेगा, ठीक है। तो जब मलबा यहाँ गिर के आएगा तो क्या बन जाएगी, वेदिकाएं बन जाएंगी। किसे कहेंगे, सागरीय वेदिकाएं, ठीक है। अब जब ये वेदिकाएं बच जाएंगी तो जो बचे हुए मूंगे थे, जो कि अपने बचाव के लिए जो नीचे ही थे, ऊपर वाले तो मर गए क्योंकि इतनी तेज ठंड में बची नहीं, जो नीचे बचे रह गए थे अब उनको सर्वाइव करने के लिए सतह मिल गई। अब वो इन वेदिकाओं के ऊपर ही क्या करेंगे, अपना निर्माण का काम शुरू करेंगे। और वो निर्माण करते करते धीरे धीरे वो सत धीरे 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 क्या होंगे, ऊपर आएंगे। जब तक ये ऊपर आते मौसम बदल गया। प्लीस्टोसिन के बाद क्या हो गई, गर्मी आ गई। अब गर्मी जैसे आई के बाद गर्मी आई तो जो जमा हुआ जल था, जो सतह यहाँ से जो 60 से 75 मीटर नीचे चली गई थी, अब वो क्या हो जाएगी, पानी पिघलेगा, पिघलेगा तो दोबारा अपनी पुरानी सतह के आसपास ही तो पहुंच जाएगा, ठीक है। अब जो मूंगे यहाँ थे तब तक तो डेवलप करके यहाँ आ गए थे, अब उनको बचना है तो इतनी गहराई में तो सूर्य का प्रकाश अब पहुँच नहीं सकता, तो ना तेज़ी से जो ऊपर होंगे वो बच जाएंगे, जो ज़्यादा गहराई में होंगे वो मर भी सकते हैं, लेकिन कई बार सर्वाइव कर जाते हैं। वो डिपेंड करता है कंडीशंस पे कि उनके अकॉर्डिंग अगर वहाँ कंडीशन होगी तो वो सर्वाइव। मैंने कहा था ना 1000 मीटर की गहराई पे भी प्रमाण मिले हैं इसके।
तो वो जो पानी पहले जमा था पिघल के 60 से पैंसठ मीटर नीचे जो सतह आई थी वो 60 से पैंसठ मीटर फिर से ऊंची हो गई। तो जो चीज़ें यहाँ ऊपर दिखाई दे रही थी, चाहे ज्वालामुखी शंकु था, चबूतरा था, पठार था, वो सब दोबारा से डूब जाएंगे। अब इनको बचना है, इतनी गहराई में तो बचने की संभावना नहीं, तो जल्दी से क्या करेंगे, वो ऊपर आने की कोशिश करेंगे। उनको ये नींव भरी तो मिल गई, अब वो अपना निर्माण कहाँ शुरू कर देंगे, इनके ऊपर, ताकि वो बच जाएं, क्योंकि ज़्यादा गहराई में सूर्य का प्रकाश नहीं मिल पाएगा और प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में भी काम नहीं हो पाएगा। तो अब वो काम कहाँ से शुरू करेंगे, यहाँ से। तो देखिए कोई परिवर्तन नहीं, सिर्फ परिवर्तन किस में हुआ है, सागर की तल में। प्लीस्टोसिन हिमयुग में वो 60 से पैंसठ मीटर नीचे चला गया, तो जो बचे हुए थे उन्होंने नीचे से काम शुरू किया, और जो हिस्सा नीचे डूबा हुआ था वो अपर्दित होकर निक्षेपित हुआ, उन्हीं के ऊपर उन्होंने निर्माण। और जब सागर का तल दोबारा बढ़ गया तो उन्होंने फटाफट से ऊपर आके जहां वो ऊंचे क्षेत्र से अपने बचाव के लिए उन्होंने निर्माण शुरू कर दिया। तो सबसे पहले जो तट के पास होंगे तटीय प्रवाल भित्ति, वो जो बीच में होंगे वो अवरोधक, और तीनों मिल जाएंगे तो कौन सी बन जाएगी हमारी एटॉल। वही प्रक्रिया है जो अभी तक मैंने डार्विन के सिद्धांत में बताई थी मरे के में, पहले तटीय, फिर अवरोधक और फिर वलयाकार। पहले तो तटीय बनेगी, फिर कौन सी बनेगी हमारी अवरोधक, अवरोधक, और तीसरी हमारी क्या बन जाएगी ये एटॉल। ये तीनों प्रकार की आकृति है। तो इसमें उन्होंने सीधी सीधी प्लीस्टोसिन हिमयुग पे ध्यान दिया, किस पे, सागर की तल पे ध्यान दिया, 60 से 75 मीटर नीचे जाना और उसका दोबारा ऊपर आना। इस आने जाने के दौरान में जो जीव बच गए उन्होंने विकास किया, जो मर गए उनके अस्थि पंजरों के ऊपर दूसरे जीवों ने उसके ऊपर, जैसे मूंगा जो जीव है उसने अपना विकास की प्रक्रिया कार करी। तो ये थी इनकी डेली की। अब इनके देखिए हर सिद्धांत के पक्ष और विपक्ष में दो मत होते हैं, तो इनके पक्ष में भी इन्होंने कई बातें बताई थी कि कैसे सिद्धांत हमारा सही हो सकता है। तो इनके सिद्धांत की अगर बात करें हम, इसमें थोड़ी जो हमारा एटॉल के अलावा लेगून, देखिए लेगून भी बनेगा, लेगून तो हर एक में बनेगा, जहाँ प्रवाल की बात होगी वहाँ लेगून बनेगा। तो जो हिमयुग के दौरान जीवित बचे प्रवाल थे वो जलमग्न वेदिकाओं पे, मैंने कहा था ना जलमग्न जो वेदिकाएं थी उन पे इन्होंने निर्माण काम शुरू किया था। तो इन्होंने भित्ति का नाम का शुरू किया और प्रवाल भित्तियों का विकास हुआ। तो इसमें जो सकरी छोटी वेदिकाएं थी तो तटीय प्रवाल भित्ति, चौड़ी वेदिकाएं थी तो अवरोधक प्रवाल भित्ति, और दोनों मिल गई तो एटॉल का निर्माण। और एटॉल का एक हिस्सा खुला रहने से जल क्षेत्र उसमें प्रवेश किया और लेगून का निर्माण हो जाएगा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है इसमें। ठीक है, जो पठार और चबूतरों के किनारे होते हैं वहाँ ज़्यादातर इसमें लेगून बने थे। और इसके पक्ष में प्रमाण की बात करें तो देखिए डेली का जो सिद्धांत है वो समुद्री धरातल में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं बता रहा, ना तो ये नीचे जाने की बात कर रहे हैं, ना ये जल के ऊपर कम और ज़्यादा होने की बात कर रहे हैं, ना तो उमंजन की बात करी इन्होंने, ना निमंजन की बात करी, ना इन्होंने कोई विशेष गहराई की बात करी कि 100 मीटर या 200 मीटर, इन्होंने कोई गहराई का, बस उन्होंने जल के तल की गहराई की बात की है, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने प्लीस्टोसीन जो हिमयुग है उसके बाद बारे में बात की है कि इस दौरान सागरीय लहरों के अपरदन से जो शिखरें, ज्वालामुखी द्वीप थे, कटकें थी, वो क्या हो गए, अपघर्षित हो गए। मैंने कहा था ना अपक्षय अपरदन, अपघर्षित होंगे तो निक्षेपण होके समुद्र में उनके जमाव होगा। तो इसमें क्या होगा, सभी जलमग्न चबूतरों की गहराई लगभग समान ही रही होगी, क्योंकि जब घर्षित हुए होंगे मलबा उतना ही उतना निकला होगा तो चबूतरे भी वैसे समान ही बने। तो ये भी कई जगह प्रमाण मिले हैं। दूसरी, इन्होंने किसी गहराई की कोई सीमा नहीं बताई थी, तो इसलिए हम इसको सीमा में तो बांध ही नहीं सकते इनके सिद्धांत को। तो ये तो इनके पक्ष में सिद्धांत की बात हो गई। दूसरी एक बात करें, विपक्ष की बात करें तो विपक्ष में देखिए जिन लेगूनों की ये बात कर रहे हैं कि लेगून ज़्यादातर चबूतरों और ज्वाला पठा, चबूतरों और पठारों के बीच में जो जगह बची थी, मान लीजिए ये तो चबूतरा है और ये पठार है, तो इनके बीच में जो जगह बच गई थी वहाँ इन्होंने क्या क्या बन गए, लेगून बन गए। तो यहाँ पे कीट मूंगे ने विकास किया, यहाँ किया, बीच में उनका अपक्षय पड़ने तो थोड़ा बहुत जो मलबा इकट्ठा हुआ तो बीच में जगह खाली रह गई, वहाँ पे पानी भर गया, तो उसको इन्होंने लेगून बताया था। ये मैंने आपको अभी भी एटॉल के माध्यम से भी बताया था। तो उन्होंने कहा था कि जो लेगून का चौरस तल है या भृगु हैं, चौड़ी वेदिकाओं के अपरदन के कारण ये इसका निर्माण बता रहे हैं। तो इन्होंने कहा था कि लेगून का चौरस तल निक्षेप निक्षेप के कारण है। मान लीजिए मान लीजिए अगर इनका टूट फूट नहीं होती तो ये जो गहरा क्षेत्र है यहाँ तक होता है, इतनी गहराई में लेगून बनता है। लेगून तो छिछले होते हैं, कम गहरे, छिछले का मतलब कम गहरे। तो जब हम यहाँ की बात कह रहे हैं तो ये कम गहरा कब हो सकता है, जब इसमें कंटिन्यू क्या होगा, निक्षेपण होगा, तो गहराई क्या हो जाएगी, कम होती जाएगी, कम हो जाएगी तो लेगून बन जाएगा। जबकि ये कह रहे थे इन दोनों के मध्य जो गैप है उसमें बनता है, तो गैप तो बहुत गहरा भी हो सकता है ना। उस गैप को भरने के लिए हंड्रेड परसेंट निक्षेपण हुआ हुआ होगा तभी लेगून बना है। तो एक तो सबसे बड़ा रीज़न ये हो गया कि इन्होंने जो लेगून का कारण नहीं बताया कि जो छिछले लेगून होते हैं, लेगून कभी गहरे हो ही नहीं सकते, तो वो छिछले कैसे हुए, इन्होंने तो गहराई में बना दिए, गहराई में लेगून बन ही नहीं सकते हैं। दूसरी चीज़ इन्होंने कहा था कि अपरदन द्वारा जो भृगु हैं या वेदिकाएं हैं उनके निकट कई द्वीप भी मिले हैं, चबूतरे हैं, लेगून हैं, लेगून के पास कई जगह कई द्वीप मिले हैं, जो कि अगर इनके अकॉर्डिंग देखा जाए कि पानी कम या ज़्यादा हुआ था तो वो द्वीप होने ही नहीं चाहिए थे, या तो उन्मंजन हुआ होगा हंड्रेड परसेंट पानी के अंदर से कोई द्वीप बाहर निकल के आया होगा उठाव के कारण, तो अगर ऐसा हुआ होगा तो ये तो उन्मंजन और निमंजन की इन्होंने अपने पूरे सिद्धांत में कहीं बात नहीं कही थी, और जब बात ही नहीं की तो वो द्वीप कैसे आ गए। और ये प्लीस्टोसिन हिमयुग की बात करें, उसी दौरान वो द्वीप बने हैं, तो वो द्वीप कैसे आए इसका कारण ये स्पष्ट नहीं कर पाए थे।
दूसरी, तीसरी चीज़ इन्होंने जो गहराई की बात की थी कि 60 से 75 मीटर सतह की जो मीटर गहरे सागरों की उत्पत्ति स्पष्ट करी थी, तो जो तटवर्ती भागों में वेदिकाएं 100 मीटर से अधिक गहरी घाटियों में, ये तो कह रहे थे 60 से 75 मीटर की सतह के पास वेदिकाएं मिलती हैं, लेकिन कई समुद्रों में देखा गया है 100 मीटर की गहराई से भी अधिक भाग में वेदिकाएं देखने को मिली हैं। तो ये वेदिकाओं की इतनी गहराई होने का कारण नहीं स्पष्ट कर पाए थे। और सागरीय लहरों की अपरदन की क्षमता सीमित होती है, कोई ज़्यादा गहराई तक नहीं करती। लेकिन जो हिंद महासागर में मालदीव के निकट एक स्थान है नजारेत चबूतरा, हिंद महासागर में, हिंद महासागर में एक जगह है निजारेत, यहाँ चबूतरा बना है जो कि 350 मीटर लंबा है, ठीक है। 350 मीटर लंबा होने के साथ साथ और चौड़ाई मीटर लंबाई है तो, और इसकी चौड़ाई भी मैं आपको बताती हूँ, 100 मीटर चौड़ा है। इतना बड़ा क्षेत्र अगर कहीं बन रहा है तो वहाँ सिर्फ हम सागर तल के ऊपर या नीचे उठने की बात नहीं कर सकते। 100% या तो निमंजन हुआ होगा या उमंजन की प्रक्रिया यहाँ काम की गई होगी, जिसके बारे में इन्होंने चर्चा ही नहीं की थी, ठीक है। तो प्रशांत महासागर में मार्शल द्वीप का भी आधार बहुत विस्तृत है। तो ये इन्होंने बताया नहीं कि अगर ये कह रहे थे सागरीय लहरों के कारण भी अगर अपरदन अपक्षय हुआ था तो इस चबूतरे पे कोई प्रभाव क्यों नहीं पड़ा, ये, ये नहीं बता पाए थे जो खोजों के दौरान बताया गया था। एक इसमें ये भी इनका विवाद का स्वरूप रहा था कि इन्होंने कहा था कि प्रवाल भित्तियों की खुदाई 100 मीटर की गहराई तक मृत प्रवाल उपस्थित मिले हैं, और जबकि ये कहाँ बता रहे हैं 60 से 75 मीटर की गहराई पे उन्होंने काम कर शुरू कर दिया था। तो कुल मिला के इनके सिद्धांत में इन्होंने सिर्फ जो प्लीस्टोसिन हिमयुग की बात करी, सागर तल के ऊपर नीचे के जाने की बात करी, इसके अलावा इन्होंने ना तो ये बताया कि उन्मंजन कहीं हुआ कि नहीं हुआ, निमंजन कहीं हुआ कि नहीं हुआ, गहराई का निश्चित मापन नहीं बताया इन्होंने, या प्लीस्टोसिन युग के दौरान जब गर्मी आई होगी, बाद का जो युग था उस युग के बारे में इन्होंने कोई प्रमाण नहीं दिए। तो इस कारण इनके सिद्धांत का आलोचना का शिकार होना पड़ा था। लेकिन इनका सिद्धांत आपको ध्यान रखना है सागर तल में परिवर्तन से कि प्लीस्टोसिन युग में सागर का तल 60 से पैंसठ पचहत्तर मीटर नीचे आ गया, दोबारा प्लीस्टोसिन युग में जैसे ही गए गर्मी आया, बर्फ पिघली, मेल्ट हुई, मेल्ट होके जो सागर तल नीचे चला गया तो दोबारा ऊपर आया, जो बचे हुए जीव थे अपने बचाव सुरक्षा रखने के लिए तुरंत वो ऊपर आके उन्होंने जीवन कार्य कॉलोनी बनाना शुरू कर दिया। तो ये था हमारा किसका सिद्धांत, डेली का हिमनद नियंत्रण सिद्धांत।